हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Free Medicine Advice चैनल और मैं हूं आपका दोस्त प्रकाश कुमार। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस ring cuter cream के बारे में, जो कि बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। अगर आपको दांत खाज खुजली की समस्या यानी कि अगर आपको फंगल इन्फेक्शन की समस्या हो गई या फिर अगर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या हो गई है तो आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं ring cuter cream जो है ये कौन सी ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है, इसकी MRP क्या है, इसके अंदर कौन कौन से मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है, इसके बारे में फिर जानेंगे इसके यूज के बारे में। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी अच्छी तरह से मिल सके। तो दोस्तों आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये जो ring cuter cream है ये जगसुन पाल की बनाई हुई एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। और दोस्तों ये एक जानी मानी प्रोडक्ट है, इसका एड भी आप टीवी में बहुत बार देख चुके होंगे या फिर पेपर में। तो अगर आपको दांत खाज खुजली की समस्या रहती है तो उसमें अगर आप इस क्रीम का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें ये बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है। दोस्तों आइए जानते हैं इसके अंदर कौन कौन से मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है, यानी कि कौन कौन से साल्ट का इस्तेमाल किया गया है इसके बारे में। तो दोस्तों इसके अंदर जो है मुख्य रूप से मिकोनाजोल और नियोमाइसिन का इस्तेमाल किया गया है, जो कि बहुत ही बढ़िया मॉलिक्यूल है। अगर आपको फंगल इन्फेक्शन की समस्या हो गई है या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या हो गई है तो उनमें ये मॉलिक्यूल जो है बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करते हैं। दोस्तों मिकोनाजोल जो है वो एक एंटी फंगल मॉलिक्यूल है और नियोमाइसिन जो है वो एक प्रकार का एंटीबायोटिक है और एंटीबैक्टीरियल मॉलिक्यूल है। तो अगर आपको फंगल इन्फेक्शन के साथ बैक्टीरियल इन्फेक्शन की समस्या अगर हो गई तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको दांत खज खुजली की समस्या है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आपको छोटे मोटे फोड़े फुंसी की समस्या होती है और अगर उसमें आपको इचिंग जैसी समस्या भी होती है साथ में, तो उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इसका इस्तेमाल आप रिंग वॉर्म में भी कर सकते हैं, उसमें भी ये बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है। दोस्तों आइए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल हमें कितने टाइम करना चाहिए। तो आपको इसका इस्तेमाल 2 टाइम करना है, सुबह और शाम। और दोस्तों आप ध्यान रखें कि जहां पर भी आपको फंगल इन्फेक्शन या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुए हैं वहां पर आप अच्छी तरह से पहले डिटॉल लिक्विड या फिर सेवलॉन लिक्विड से साफ कर लें या फिर हल्के गुनगुने पानी से वहां पर साफ कर लें, फिर आप इस क्रीम का इस्तेमाल करें। इससे आपको जो है ये और अच्छे ढंग से काम करेगी। तो दोस्तों ये था रिंग कटर के बारे में एक छोटी सी वीडियो, एक छोटी सी रिव्यू। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों को इसकी जानकारी पहुंच सके। तो दोस्तों इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।